किसान भाईयो नमस्कार, किसान भाईयो गेहों में दूसरे पानी लगाते समय कौन-कौन से खाट डाले और दूसरा पानी किस समय पर देना चाहिए, जिससे कि गेहों की फसल से एक अच्छी पैदावार ली जा सके किसान भाईयो जब आपकी फसल लगबग 40 से लेकर 50 दिन के हो जाती है, तब हमें अपनी गेहों की फसल में दूसरा पानी लगा देना चाहिए, और उस समय इस खाट का इस्तमाल करना चाहिए, जो कि आपको आगे चलकर इस वीडियो में बताया जाने वाला है किसान भाईयो जदी आप अपने गेहों में ज़्यादा टिलिंग नहीं देख पा रही है, और जदी आपकी फसल पेली-पेली हो रही है, तो आप इस खाट का इस्तमाल करने से आपको बहुत ती पहतर ती चल्ट मिलेंगे, आपके गेहों की फसल में फुटाओ, और उसके किसान भाईयो जदी आपकी गेहों की फसल पीली-पेली पढ़ रही है, और पिर उसमें जदो फुटाओ नहीं हो पा रहा है, तो इस खाट का इस्तमाल करके आप अपने गेहों में टेलिंग के संक्याब ड़ा सकते हैं, और ऊसका फिलापन भी दूर्स कर सकते हैं, और किसा किलोگराम यूरया लेना है क्यों कि किसानवाइयों गियों कि फसल के लिए यूरया ब lavd जरुरी खाद है गियों कि फसल में आपको यूरया का इस्तमाल 50 दिन से पहले पहले करना है इसलिए आपको इस समय पर 30 से लेकर 35 किलोग्राम योड़ियाregons से लेना है, क्याओंके भाइ यो Emperor 50 दिन के अवस्ता होने के बाद कियोंके फसल्कों जादा 19 NiMO करायं में बहुत जादा मुदध Ja उती है नियो मिट्टी या फिर 500 किलोग्राम से सागरिका लेनी है सागरिका की कङा ती है सागरिका में बहुत चोटे पोसक्तत होते हैं जो हमारी गयों की वसल के लिए बहुत ही मैट्रपूर्ण होते हैं सागरिका एक बहुत जरूरी खाद है यह सबसे अच्छा और सबसे सस्ता ग्रोथ परमोटर है इसमें जो चोटे पोसक्तत होते हैं उनके मदद से ट्रेलिंग बहुत ही अच्छी होती है और ग्यों की जो ग्रोथ होती है वो भी बहुत सामता तरीके चलती है इसके बाद आपको लगवग 5 से लेकर 6 kg मोनोजिंक लेना है मोनोजिंक में 33% जिंक होता है उसमें 15% सल्फर होता है सल्फर और जिंक बहुत जरूरी खाद है हमारी ग्यों की फसल के लिए यदि तेले फसल है उसके लिए सल्फर काम नहीं करता तेले फसल में काम करता है लेकिन सल्फर सभी फसल के लिए बहुत महत्वपून खाद है इसलिए सल्फर आपको ग्यों की फसल में जरूर डालना है यो या सागरिगा और मोनोजिं का उपयोग पहले पाने पर कर लिया है तो आप इस समय महनोजीन को ना ले आपके बल सागरी का और यूर्या को लेकर अपने खेट में उड़ेल दीजे और सिशाई कर दीजे किसान बाइयो इन तीनों की खाद के मदद से आपके यहों का फिलापन भी दूर हो जाएगा और उसमें ट्रेलिंग भी होनी शुरू हो जाएगी और आपको चोकाने वाले रिजल्ट देखने हों मिले गए तो किसान बाइयो इस तरह कैसे आप आपने गयों का पिलापन दूर कर सकते हैं और उसमें ट्रेलिंग की संग क्या बढ़ा सकते हैं उम्मेद करता हूँ जानकरी अच्छे लोगी होगी जानकरी अच्छे लोगी होते वीडियो को लाइक करना और जोदिया आप हमारे चैनल लोगर पहले बारा तो चैनल को सब सब्सक्राइब करना न भूले मिल जाए नए वीडियो में नहीं जानकरी चाहिए तब तक करें नमस्क्राइब